हे गाइस व्हाट्स अप कैसे हो आप लोग? और मेरे पास है आप सबके लिए एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ गाइस एनटीए ने तुम सब के साथ, हम सब के साथ एक बहुत बड़ा स्कैम कर दिया है। बट ये स्कैम है क्या? एनटीए की सारी गाइडलाइंस चेंज हो चुकी हैं। जो गाइडलाइंस पहले रिलीज़ हुई थी, अब सब कुछ उससे एकदम डिफरेंट है। सो, ये वीडियो पूरा देखना। इस वीडियो में हम बात करेंगे। पहले तो मोस्ट इंपॉर्टेंटली तुम लोगों के एडमिट कार्ड्स रिलीज़ हो चुके हैं। एडमिट कार्ड्स कहाँ से डाउनलोड करने हैं, एडमिट कार्ड्स में क्या क्या डिटेल्स होंगी और जो सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म ले जाने के लिए बोला जा रहा है, जो एक अंडरटेकिंग की तरह काम करेगा, वो सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म आएगा कहाँ से एंड वो फॉर्म हमें फिल कहाँ से करना है, की नीड क्या है, उसके बाद कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स अब आपको लेके जाने हैं, पेन पेपर लेके जाना है यानी या कौन कौन सी आइटम्स आप अपने एग्जाम सेंटर पर लेकर जा सकते हैं और आपको जो ब्रेक्स मिलेंगे, शिफ्ट ब्रेक और सेशन ब्रेक, उन ब्रेक्स को आप कैसे यूटिलाइज कर सकते हो, क्या उन ब्रेक्स में बाहर जाना अलाउड होगा, नहीं अलाउड होगा, ये पूरा वीडियो इसी के ऊपर बेस होने वाला है। सारी गाइडलाइंस चेंज हो चुकी है एंड इसमें कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट हेडलाइंस भी है। तो गाइज लेट्स स्टार्ट. अब सबसे पहले हम देखते हैं कि आप लोग अपना एडमिट कार्ड कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो जैसे ही आप अपना पीसी ऑन करेंगे ना, आप सबको ऑलमोस्ट पता होगा कि एडमिट कार्ड को डाउनलोड कहाँ से करना है। CUET UG NTA की एक साइट है, वहाँ से आप अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। एंड if अगर आपको उसका लिंक नहीं मिलता है तो आप DUbuddy ऐप पे जाके ये जो बैनर दिखेगा ना, इस बैनर पे क्लिक कर सकते हैं एंड वहाँ से एक ऐसा लिंक ओपन हो जाएगा। इस लिंक पे आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको अपना एप्लीकेशन नंबर डालना है जो आपने CUET के लिए रजिस्टर किया होगा तब आपको मिला होगा। एंड उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है जो आपने फॉर्म को फिल करते हुए डाली थी। उसके बाद सबमिट करोगे तो आपका एडमिट कार्ड खुल जाएगा, जो कुछ ऐसा दिखेगा। ऐसा नहीं दिखेगा, मतलब उसमें आपकी फ़ोटो दिखेगी, सारी डिटेल्स दिखेंगी। ये चीज़ हमने हाइड की हुई है यार, हम ऐसे किसी की डिटेल्स को डिस्क्लोज नहीं कर सकते हैं। सो, सबसे पहले होगा आपका एप्लीकेशन नंबर, उसके बाद आपका नाम, जो भी कैंडिडेट है उसका नेम, उसका फादर्स नेम, उसका जेंडर, उसकी date of birth and category, whether आप जनरल कैटेगरी से हो, रिजर्व्ड हो, अनरिजर्व्ड हो, ओबीसी या फिर एस एस सी, एस टी या कोई और कैटेगरी है, माइनॉरिटी हो, ये सब डिटेल यहाँ पर लिखी होगी। एंड नेक्स्ट होगा person with disability, whether you are from PWD category और नॉट. एंड यहाँ पे नीचे लिखा होगा स्क्राइब रिक्वायर्ड और नॉट. जनरली जो पर्सन विद डिसेबिलिटी होते हैं ना, उनकी लिमिटेशंस देखी जाती हैं whether they can write the exam और नॉट. और अगर कोई एग्जाम नहीं लिख पाता है तो उनको एनटीए स्क्राइब भी प्रोवाइड करता है, लेकिन उसके लिए आपको एनटीए को प्रायर इन्फॉर्मेशन देनी होगी फॉर्म को फिल करते हुए। कमिंग टू द नेक्स्ट, यहाँ पर आपकी फ़ोटोग्राफ होगी, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर एक फ़ोटोग्राफ है। उसके नीचे यहाँ पर आपके सिग्नेचर होंगे, यहाँ पर एक बार कोड मौजूद होगा एंड यहाँ पर भी एक नंबर मेंशन्ड होगा जो आपका एप्लीकेशन नंबर से सेम होगा।
बात करते हैं टेस्ट डिटेल्स की। तो जो जो एग्ज़ाम में आपको लाइक जो जो एग्ज़ाम आपको देने होंगे, जो जो आपने एग्ज़ाम्स के लिए फिल किया है, वो सारे एग्ज़ाम की डिटेल्स यहाँ पर होंगी कि आपका सब्जेक्ट कौन सा है, उसका कोड कौन सा है, क्वेश्चन पेपर का मीडियम कौन सा है, कोई इंग्लिश में दे रहा है, कोई हिंदी में या कोई अपनी रीजनल लैंग्वेज में दे रहा है। यहाँ पर आपका रोल नंबर मेंशन होगा। उसके बाद डेट एंड शिफ्ट मेंशन होगी, लाइक किसी का केमिस्ट्री का पेपर है तो शिफ्ट वन ए में वो एग्जाम,
एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड।
अगर किसी का केमिस्ट्री का पेपर है तो वो शिफ्ट वन ए में होगा, फिफ्टींथ मई को होगा, यानी कि परसों से एग्जाम शुरू होने वाले हैं। एंड उसकी टाइमिंग्स क्या होंगी, सुबह दस बजे से ग्यारह बजे तक, यानी कि वन आवर का एग्जाम होने वाला है। उसके लिए रिपोर्टिंग एंट्री टाइम क्या होगा, एट ए एम। गेट कब तक बंद हो जाएंगे, नाइन थर्टी तक बंद हो जाएंगे। एंड यहाँ पे टेस्ट का वेन्यू होगा कि पहले तो आपके पास एक सिटी इंटीमेशन स्लिप आई थी, लेकिन जो आपका एडमिट कार्ड है वहाँ पर अब आपके टेस्ट का वेन्यू आ गया कि उस सिटी में कहाँ पर आपका टेस्ट होने वाला है, कौन सा पर्टिकुलर इंस्टीट्यूशन होगा, कॉलेज, स्कूल या जो भी, या कोई एनटीए का सेंटर होने वाला है। सो, यहाँ पर टेस्ट की डिटेल्स में सारी डिटेल्स मेंशन होगी कि आपका एग्जाम कौन सी शिफ्ट में है, कौन सी डेट पर है, किस टाइम पर है, ये सब आप यहाँ से देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है, these are guidelines for the students. Candidate must bring one passport size photograph per subject, same as uploaded on application form for pasting on attendance sheet in the examination room hall. Guys, मैंने तुम्हें पहले भी बताया था कि जब तुम अपने डॉक्यूमेंट्स लेके जाओगे, डॉक्यूमेंट्स में आपको आइडेंटिटी प्रूफ लेके जाना था, एक अपना एडमिट कार्ड लेके जाना था एंड पासपोर्ट साइज फोटोज़ भी लेके जाने थे। तो आई टोल्ड यू अर्लियर कि तुम एक्स्ट्रा चार पांच फोटोज़ लेके जाना बजाय कि दो तीन फोटोज़ लेके जाने के, बिकॉज इस बार थोड़ा डिफरेंट सिनेरियो है तो कुछ चेंजेस हो सकते हैं एंड चेंजेस हो गए। आपको पर सब्जेक्ट, जितने सब्जेक्ट के लिए आपने फॉर्म फिल किया है, जैसे कि आपने यहाँ पे देखा, अ, फाइव सब्जेक्ट्स के लिए फॉर्म फिल किया गया है, तो फाइव सब्जेक्ट्स हैं तो आपको फाइव पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स लेके जानी होगी, बिकॉज वहाँ पर आपकी अटेंडेंस होगी एंड पर एग्जाम के हिसाब से अटेंडेंस होगी जो आपने अटेम्प्ट किया है पर शिफ्ट या सब शिफ्ट में, एंड वहाँ पर आपकी अटेंडेंस शिफ्ट पर वो फोटोग्राफ लगाई जाएगी। एंड एक बात याद रखना कि वो फोटोग्राफ जो होगी ना वो सेम होनी चाहिए जो तुम्हारे, अ, CUET के एडमिट कार्ड में मेंशन्ड है, जो तुमने वहाँ पर लगाई हुई है, सेम फोटोग्राफ होनी चाहिए, कोई डिफरेंस नहीं होना चाहिए। Uh, forty out of fifty questions are to be marked in all subjects except in general test. और दूसरी चीज़ ये है कि आपको जनरली जो नॉर्मल सब्जेक्ट्स हैं उसमें फिफ्टी में से फोर्टी क्वेश्चंस, अ, अटेम्प्ट करने हैं एंड जो जनरल टेस्ट का एग्जाम होगा उसमें सिक्सटी से फिफ्टी क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं सिक्सटी में से। तो ये गाइडलाइन है कि अगर, अ, जैसे आपको फोर्टी क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं, आप या तो रैंडमली चूज़ करोगे कौन से कौन से क्वेश्चंस आपको आते हैं, लेकिन अगर बाय चांस कोई सारे क्वेश्चंस कराता है, अटेम्प्ट कराता है, अ, फिफ्टी के फिफ्टी अदर सब्जेक्ट्स में और सिक्सटी के सिक्सटी जनरल टेस्ट में, तो आपके अदर सब्जेक्ट्स में तो फर्स्ट फोर्टी क्वेश्चंस काउंट होंगे एंड जनरल टेस्ट में फर्स्ट फिफ्टी। यानी कि जित-, अगर आपने सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर दिए ना तो जितने क्वेश्चंस रिक्वायर्ड थे अटेम्प्ट करने को वो क्वेश्चंस ऑटोमेटिकली, अ, काउंट हो जाएंगे स्टार्टिंग से।
एंड उसके बाद एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जब आप लोग ओ एम आर शीट्स को फिल करोगे तो आपकी जो O M R sheet generate होगी ना, उसमें वो टेक्स्ट, उसमें एक टेस्ट बुकलेट कोड मेंशन्ड होगा और वो टेस्ट बुकलेट कोड सिमिलर होगा आपके क्वेश्चन पेपर की बुकलेट से, टेस्ट बुकलेट से। अगर वो दोनों कोड सिमिलर नहीं है तो आपको इमीडिएटली अपने इन्विजिलेटर को बताना है कि ये कोड सेम नहीं है, ताकि वो आपको दूसरी O M R sheet provide कर सकें जिसमें वो सिमिलर कोड है। अदरवाइज इससे आपको प्रॉब्लम हो सकती है एंड अगर आप फिल करना शुरू कर देंगे तो उसके बाद O M R sheet change नहीं होगी। तो सबसे पहले ये चीज़ ज़रूर मैच कर लेना। नेक्स्ट थिंग ये है कि सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म को लेके बहुत सारे स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन है कि हम सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म कहाँ से लाएं, उसका क्या यूज़ है, वो फॉर्म एक्चुअली में क्या है, कहाँ से डाउनलोड करना है। तो सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म एक अंडरटेकिंग की तरह जो है एक्ट करता है, जिसमें आप ये कह रहे हो कि आ, मैं, मेरा नाम ये है, मैं यहाँ का रेजिडेंट हूँ और मैं सारी जितनी भी इंस्ट्रक्शंस हैं एनटीए की उन सारी इंस्ट्रक्शंस को एग्री करता हूँ। ये सब उस फॉर्म में लिखा हुआ है। तो ये फॉर्म एक अंडरटेकिंग की तरीके से एक्ट करता है। यहाँ पे आपको अपना नाम लिखना है, रेजिडेंट ऑफ जहाँ पे भी आप रिजाइड करते हैं वो, एंड ये पूरा सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म है। And the most important thing कि आपको यहाँ पे सिग्नेचर करने हैं एंड वो सिग्नेचर सिमिलर होने चाहिए जो आपने यहाँ पे सिग्नेचर किए हुए हैं। उसके बाद ये तो हो गया self declaration form. Next thing is कि आपको जो ये एडमिट कार्ड आप डाउनलोड करोगे, ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ फर्स्ट पेज डाउनलोड करना है, आपको तीनों पेज डाउनलोड करने हैं। फर्स्ट पेज में आपके इंस्ट्रक्शंस हैं, डिटेल्स हैं, उसके बाद ये सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म है एंड थर्ड पेज पे कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस हैं सभी कैंडिडेट्स के लिए। तो आपको ये तीनों चीज़ें लेके जानी है। एंड जो ये अंडरटेकिंग है, सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म है, ये आपको एग्ज़ाम सेंटर पे जाने से पहले ही फिल कर लेना है। और जो इस पे सिग्नेचर होंगे वो सिग्नेचर आपको इन्विजिलेटर के सामने करने हैं, बट बाकी डिटेल्स पहले फिल कर लेना। और most important thing shifts break को लेके, आपको कोई भी बायो ब्रेक नहीं मिलेगा एग्जामिनेशन के टाइम पे। Like if you want to go washroom या आपको पानी पीने जाना है, ऐसे कोई ब्रेक्स आपको नहीं मिलेंगे। दूसरा, जिस स्टूडेंट की एग्जाम एक ही शिफ्ट में है, लाइक शिफ्ट्स को भी सब शिफ्ट्स में डिवाइड किया हुआ है, आपको दो तरीके के ब्रेक्स दिए जा रहे हैं, एक है शिफ्ट ब्रेक और एक है सेशन ब्रेक। सेशन ब्रेक वो होगा जो दो शिफ्ट्स के बीच में होगा and it is of 120 minutes, और जो शिफ्ट ब्रेक होगा ना वो ब्रेक होगा जो दो सब शिफ्ट्स के बीच में होगा। जैसे कि आपका एक, एक एग्ज़ाम शिफ्ट वन ए में है और दूसरा एग्ज़ाम शिफ्ट वन बी में है, तो इन दोनों शिफ्ट्स के बीच में एक ब्रेक होगा, दैट इज़ शिफ्ट ब्रेक, और वो 75 मिनट्स के अराउंड का होगा। एंड उस ब्रेक में आपको बाहर नहीं जाने दिया जाएगा अपने सेंटर से, you have to sit there. Exam होने के बाद भी जब तक आपका दूसरा एग्ज़ाम शुरू नहीं हुआ हो जाता, आपको सिर्फ सेशन ब्रेक में बाहर जाने दिया जाएगा।
और जहाँ तक बात है कि शिफ्ट ब्रेक में आपको कैंपस प्रीमाइसेस से बाहर नहीं जाने दिया जाएगा। जो ब्रेक दो शिफ्ट, अ, सब शिफ्ट्स के बीच में होगा, 75 मिनट्स का ब्रेक होता है। तो गाइज इसमें तो लिखा ऐसे ही है कि आपको they won't allowed to go outside के सेंटर प्रीमाइसेस से, बट सेंटर के अंदर ऐसा नहीं है कि आपको वहीं बैठे रहना होगा जहाँ पे आप एग्जाम लिख रहे हो अपना। आप वॉशरूम के लिए जा सकते हो, पानी पीने जा सकते हो, लेकिन जो सेशन ब्रेक होगा 120 मिनट्स का, जो दो शिफ्ट्स के बीच में ब्रेक होगा, उस ब्रेक में आप बाहर जा सकते हो, where they will allow you कि आप खाना खा के, खाना खाने जा सकते हो किसी भी रेस्टोरेंट पे या wherever you want to go. लेकिन शिफ्ट ब्रेक में सेंटर से बाहर नहीं जा पाओगे, सेंटर के अंदर ही रहोगे। नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन दी गई है पीडब्ल्यूडी कैटेगरी स्टूडेंट्स के लिए, जहां पर उनको बताया गया है एंड पर्सन विद डिसेबिलिटी के लिए, लाइक जो पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी एक इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन इसमें ये है कि, अ, 2018 में एक गाइडलाइंस, अ, रिलीज़ हुई थी। उन गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग अगर किसी को ब्लाइंडनेस है या फिर कोई लोकोमोटर डिसेबिलिटी है, जैसे कि किसी की बहुत दोनों आर्म्स अफेक्टेड हैं या फिर कोई सेरेब्रल पैल्सी है, तो उस केस में जो होगा ना आपको, अ, स्क्राइब प्रोवाइड किया जाएगा। लेकिन अगर उनके अलावा कोई पर्सन है जिसको डिसेबिलिटी है अदर देन that, उनको भी स्क्रो-, अ, स्क्राइब प्रोवाइड किया जा सकता है, लेकिन वो सिर्फ तभी होगा जब वो एक सर्टिफिकेट इशू करवा ले from chief medical officer, civil surgeon या medical superintendent of government health care institution, जिसमें उनको, जिसमें ये मेंशन्ड हो कि उनके फिजिकल लिमिटेशंस इतनी ही हैं और वो ये एग्ज़ाम नहीं लिख पाएंगे। अगर वो सर्टिफिकेट किसी के पास होगा तभी उनको कोई स्क्राइब प्रोवाइड किया जाएगा, अदरवाइज not. सो इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखें कि अगर आपको ऐसे कोई स्क्राइब नीडेड था तो आपने अपने एग्जामिनेशन फॉर्म में भरा है या नहीं भरा है। एंड पीपल विद डिसेबिलिटीज़ जिन्होंने स्क्राइब, अ, स्क्राइब की रिक्वायरमेंट नहीं दिखाई है उनको 20 मिनट्स एक्स्ट्रा दिए जाएंगे to compensate all the problems they tackle. जो लोग पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से हैं एंड उन्होंने स्क्राइब की रिक्वायरमेंट नहीं दिखाई है उनको 20 मिनट्स पर आवर एक्स्ट्रा दिए जाएंगे। जो 1 आवर की एग्जामिनेशन होगी ना उसमें उनको 20 मिनट्स एक्स्ट्रा मिलेंगे एंड जो 45 मिनट्स की एग्जामिनेशन होगी उसमें उनको 15 मिनट्स एक्स्ट्रा दिए जाएंगे to tackle all the you know situations जो उन्होंने फेस की हैं एग्जाम में, उनको कंपनसेट करने के लिए। उसके बाद गाइज सबसे बड़ा स्कैम तो ना यहाँ पे हुआ है, जो ये गाइडलाइंस तुम्हारे लिए बदल दी है ना, एकदम डिफरेंट गाइडलाइंस एनटीए ने इस बार रिलीज़ कर लिया, तो इन पे ध्यान दो। अब तक तुमने जो गाइडलाइंस रीड की थी उनको हटाओ, इसमें पूरी जो नई गाइडलाइंस आई हैं ऑफिशियल, पहले भी ऑफिशियल ही आई थी लेकिन इस बार नई गाइडलाइंस आई हैं, बहुत सारे चेंजेस आए हैं, तो उन गाइडलाइंस पर हम ध्यान दे लेते हैं। Candidate must reach the centre at time indicated against reporting entry time.
Don't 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 read it. Don't.
पहली गाइडलाइन ये है कि आप लोगों को जो रिपोर्टिंग टाइम है उससे थोड़ा पहले सेंटर पे पहुंच जाना है, रिपोर्टिंग टाइम तक पहुंच जाना। यार पता है कोई एग्ज़ाम होता है ना, तो उससे कोशिश क्या करो कि तुम उससे थोड़ा पहले ही वहाँ पे पहुँचो। दस बजे एग्ज़ाम शुरू है, तुम दस बजे पहुँच रहे हो, उस टाइम तो एंटर भी नहीं करने देंगे, नाइन थर्टी तो क्लोजिंग टाइम हो जाता है, बिकॉज वहाँ पे बहुत सारे you know उनको भी अटेंडेंस शीट फिल करानी है एंड बहुत सारे रेपरकशंस होते हैं। सो तुम लोग पहले ही सेंटर पे पहुँच जाना, प्रायर पहुँच जाना, आधा एक घंटा पहले कम से कम। उसके बाद दूसरी थिंग ये है कि अगर गेट बंद हो गया तो तुम्हें वो लोग एंटर नहीं करने देंगे किसी भी कीमत पे। सो बी पंचुअल। यहाँ पे पता लगेगा तुम्हें कि पंचुअलिटी की कितनी नीड है लाइफ में, what does it actually mean. Exam hall को एग्जामिनेशन ख़त्म होने से पहले नहीं छोड़ने दिया जाएगा। सपोज एक वन आवर का एग्जाम है, तुमने चालीस मिनट में ख़त्म कर लिया, but you won't be allow कि तुम एग्जामिनेशन हॉल को छोड़कर जा सको। जब आपका एग्ज़ाम ख़त्म हो जाए उसके बाद भी अपने आप उठ के पागलों की तरह मत चल पड़ना। इन्विजिलेटर इंस्ट्रक्शंस देगा कि आपको जाना है, कहाँ जाना है, उनके इंस्ट्रक्शंस को ध्यान से सुनना। अगर वो इंस्ट्रक्शंस ना दे तो तुम पूछना खुद से एंड देन एग्जामिनेशन हॉल को छोड़ना, बिकॉज अगर ऐसी गाइडलाइंस हुई कि तुम्हें बाहर जाना ही नहीं है तो दिक्कत हो जाएगी। So you have to first ask, उसके बाद you have to take any step. Next thing is कि आपको एडमिट कार्ड पे जितनी भी रिस्ट्रिक्शंस हैं, जो भी इंस्ट्रक्शंस प्रोवाइड की गई हैं, उनको सबको डिटेल्स को डाउनलोड कर लेना है। पूरा एडमिट कार्ड के तीनों पेज डाउनलोड कर लेना है एंड अपने पास रखना इनको, सी यू ई टी देने जाओगे उससे पहले भी, और इन इंस्ट्रक्शंस को ना अच्छे से पढ़ लेना एक बार दोबारा से भी। नेक्स्ट थिंग इज़, यार इसमें ना एक तो तुम्हारी सेंटर डिटेल्स हैं, उसके साथ साथ डिक्लेरेशन फॉर्म भी है, मैंने तुम्हें अभी बताया था उसके बारे में वो क्या है। उस फॉर्म को ज़रूर अपने पास रखना बिकॉज ये तुम्हें वहाँ पे सबमिट करना है, और सिग्नेचर पहले मत करना, तुम्हें इन्विजिलेटर के सामने सिग्नेचर करने हैं। अगर आपका कोई रिलीजन या कस्टम से रिलेटेड कोई अटायर है या कोई ऐसी चीज़ आप पहन के जा रहे हो तो आपको एग्जामिनेशन सेंटर पे थोड़ा टाइम पहले पहुँचना है ताकि आपकी फ्रिस्किंग अच्छे से हो सके, चेकिंग अच्छे से हो सके और किसी को भी कोई प्रॉब्लम ना आए, आपको भी एंड एग्ज़ाम जो कंडक्ट करा रहे हैं उनको भी कोई प्रॉब्लम ना आए। अगर आपके पास एडमिट कार्ड नहीं होगा या कोई अपना वैलिड आईडी प्रूफ नहीं होगा या फिर प्रॉपर फ्रिस्किंग नहीं हुई होगी तो आपको जो है तो आपको सेंटर पे एंटर ही नहीं करने दिया जाएगा, बिकॉज आईडी कार्ड नहीं होगा तो यार तुम्हें वेरीफाई कैसे करेंगे, एडमिट कार्ड नहीं होगा तो तुम वहाँ करने ही क्या जा रहे हो। तो ये दोनों चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि आपको एडमिट कार्ड के साथ साथ आईडी लेके जानी है जिसमें आप आधार कार्ड का यूज़ कर सकते हो। वैसे आधार कार्ड के अलावा अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है, वोटर आईडी कार्ड है या फिर उसके अलावा आपके पास पासपोर्ट है, उसको आप यूज़ कर सकते हो। बट जनरली सबके पास आधार कार्ड होता है, so you have to take your Aadhaar card with yourself.
पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स भी लेके जानी है। जितने तुम्हारे पेपर हैं ना, जितनी शिफ्ट्स हैं उनके हिसाब से लेके जाना। अगर तुमने पाँच सब्जेक्ट्स के लिए भरा है, छः के लिए भरा है, सब्जेक्ट्स के अकॉर्डिंग काउंट करना और उतनी ही फोटोग्राफ्स अपने साथ लेके जाना। And the most important thing is this के आधार कार्ड या आईडी प्रूफ जो भी लेके जाओगे ना वो ओरिजिनल होना चाहिए बिल्कुल, फोटोकॉपीज़ वहाँ पर नहीं चलेंगी। You have to take your original ID card, photocopy लेके जाओगे उसे रिजेक्ट कर दिया जाएगा एंड फिर एंट्री नहीं हो पाएगी एंड फिर दिक्कत आएगी। अगर कहीं दूर से तुम लोग सेंटर पे गए होगे so of course there's a problem. Guys आप लोग ये गाइडलाइंस हैं जो चेंज हो चुकी हैं कि आपको क्या क्या चीज़ें एग्जामिनेशन हॉल में अपने साथ लेके जानी है। आप लोग अब ट्रांसपेरेंट वाटर बॉटल और एक ट्रांसपेरेंट पेन अपने साथ कैरी कर सकते हैं। गाइज ट्रांसपेरेंट पेन होना चाहिए, वो जिसकी बॉडी ट्रांसपेरेंट आती है ना, बिल्कुल वो वाला। ऐसा कोई कलर्ड पेन मत लेके जाना, अदरवाइज पेन नहीं होगा तो लिखोगे क्या वहाँ जाकर। एंड आई सजेस्ट के ब्लैक ब्लैक बॉल पेन लेके जाना, ट्रांसपेरेंट वाला जिसकी बॉडी ट्रांसपेरेंट होती है। दूसरा, आपको अपने साथ फोटोग्राफ्स लेके जानी है, पर सब्जेक्ट के हिसाब से काउंट करके ले जाना। एडमिट कार्ड लेके जाना है सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म के साथ, और सेंटर पे पहुंचने से पहले आपको अंडरटेकिंग फिल कर लेना है अपनी हैंड राइटिंग में। उसके अलावा अगर आप पी डब्ल्यू डी कैटेगरी से हैं तो आपको पी डब्ल्यू डी सर्टिफिकेट और स्क्राइब का जो एक फॉर्म मिला होगा आपको, स्क्राइब से रिलेटेड कुछ डॉक्यूमेंट्स हो गए, अगर आपके साथ कोई स्क्राइब है तो वो डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर जाने हैं। आपको अपने सिग्नेचर्स जो हैं वो अप्रोप्रिएट प्लेस पे करने हैं सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म में, ऑल्दो इन्विजिलेटर के सामने करने हैं वो। एंड आपको अपना आइडेंटिटी प्रूफ लेके जाना है, ये चीज़ हो गई है। आप अगर आप पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से तो अपना पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट लेके जाना है। दूसरी चीज़ कि आपको कौन सी चीज़ें नहीं लेके जानी है, तो कोई भी पर्सनल आइटम हो, मोबाइल फ़ोन्स या ब्लूटूथ हैंडसेट्स या फिर आपकी स्मार्ट वॉचेज़ हों, और उसके अलावा अगर किसी के पास गलती से कोई पेपर रह गया है, करेंसी नोट्स रह गए हैं, आजकल उससे भी चीटिंग कर लेते हैं ना बच्चे, तो वो भी नहीं लेके जाना है। कोई एक्स्ट्रा मटेरियल अलाउड नहीं है, मैंने जो ऊपर चीज़ें बताई सिर्फ वही अलाउड है, उसके अलावा आप कुछ नहीं लेके जा सकते अपने एग्जाम सेंटर में। सबसे बड़ा चेंज देखो यार यहाँ पे आया है। पहले ये था ना कि रफ शीट्स जो है एनटीए प्रोवाइड करेगा, अब एनटीए तुम्हें कोई रफ शीट प्रोवाइड नहीं करने वाला है। उसकी बजाय क्या होगा ना, मैंने तुम्हें स्टार्टिंग में बताया था कि तुम्हें टेस्ट बुकलेट दी जाएगी एक, जिसमें तुम्हारे क्वेश्चंस लिखे होंगे। उस टेस्ट बुकलेट में पीछे रफ स्पेस होगा, वहाँ पे आप लोग क्वेश्चंस को जो है सॉल्व कर सकते हो। उसके अलावा आपको कोई रफ शीट नहीं दी जाएगी, सो भूल जाओ कोई रफ शीट मिलेगी, उसी टेस्ट बुकलेट के पीछे रफ स्पेस होगा, वहीं पे आपको क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करना है। दूसरी चीज़ ये है कि यार चीटिंग करते हुए मत फंस जाना, वहाँ पे सीसीटीवी सर्वेलेंस होगा, सीसीटीवी कैमराज हर जगह लगे होंगे, प्रॉपर चेकिंग हो रही होगी उधर, every moment you would be captured by CCTV cameras. तो ये भूल जाओ कि चीटिंग करते हुए नहीं पकड़े जाओगे। सो कोई ऐसा, ऐसी चीज़ करने की मत कोशिश करना जिससे बहुत सारे रेपरकशंस फेस करने पड़े, तुम्हें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाए, बिकॉज उसके बाद you will be you know banned from giving any NTA exam. CUET के अलावा कोई भी एनटीए का एग्ज़ाम जो होगा वो नहीं दे पाओगे। सो इस चीज़ का खास ख्याल रखना कि चीटिंग मत करना वहाँ पे। गाइज एक सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है ना कि अब तुम्हें एडमिट कार्ड्स कितने लेके जाने हैं, क्या सिर्फ एक एडमिट कार्ड से काम हो जाएगा? बिकॉज तुम्हारे एग्ज़ाम जो है वो बार बार होंगे, मतलब डिफरेंट शिफ्ट्स में होंगे, तुम्हारे पास डिफरेंट ओ एम आर शीट्स होंगी एंड ऐसी गाइडलाइंस हैं कि जब आप अपनी O M R sheet invigilator को हैंड ओवर करोगे उसके साथ साथ आपको अपना एडमिट कार्ड भी उन्हें हैंड ओवर करना है। You can see it here कि आप जैसे ओ एम आर दोगे उसके साथ साथ अपना एडमिट कार्ड भी इन्विजिलेटर को देना है एंड आप सिर्फ टेस्ट बुकलेट अपने साथ लेके जा सकते हो। तो ये कैंडिडेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो अपनी ओ एम आर शीट पे चेक करे कि उसके सिग्नेचर वहाँ पे हैं, इन्विजिलेटर के सिग्नेचर वहाँ पे है, तभी उस शीट को हैंड ओवर करें। एंड जितने सब्जेक्ट्स हैं ना उतने एडमिट कार्ड्स लेके जाना। जैसे इस एडमिट कार्ड में मैंने दिखाया था पांच सब्जेक्ट के एग्जाम इस बच्चे ने फिल किए हुए हैं, तो उसे पांच एडमिट कार्ड्स लेकर जाने पड़ेंगे along with five photographs as well. इस चीज़ का खास ख्याल रखना वरना फंस जाओगे यार, वहाँ पे जाके क्या करोगे। अब यार तुम लोग तो बहुत आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और एआई का यूज़ करते हो, कोई एसेज लिखने में, असाइनमेंट्स बनाने में, हर चीज़ में एआई का यूज़ हो रहा है। अब एनटीए भी ना थोड़ा स्मार्ट हो गया है कि एनटीए ने भी एआई का यूज़ करना स्टार्ट कर दिया है। तुम ये वाली गाइडलाइंस देखो कि NTA uses AI based real time analytical tools and technology, ये देखने के लिए कि क्या सेंटर पे कोई अनफेयर मीन्स हो रहे हैं, पर्चियाँ पास हो रही हैं कहीं पे, या कोई भी डिवाइस ऐसा यूज़ किया जा रहा है, एनटीए उसे तुरंत कैप्चर कर लेगा। और तुम्हें पता है एआई टेक्नोलॉजी इस टाइम कितनी पीक पे है, कितनी फास्ट एंड एफिशिएंटली भी वर्क करती है, ऐसे पकड़े जाओगे। दूसरी चीज़ है कि सीसीटीवी रिकॉर्डिंग्स जो होंगी ना, मैंने तुम्हें बताया कि सीसीटीवी सर्वेलेंस रहेगा ऑल द टाइम, उन रिकॉर्डिंग्स को भी एआई टेक्नोलॉजी से स्कैन किया जाएगा, उसमें भी एआई टेक्नोलॉजी को यूज़ किया जाएगा ये देखने के लिए कोई अनफेयर मीन्स तो नहीं हुआ है, किसी भी स्टूडेंट ने ऐसा नहीं किया है, एंड अगर किया होगा तो वो बाद में भी पकड़ा जा सकता है। तो तुम्हें ये सोचने की ज़रूरत नहीं है कि यार अब बच गया तो बाद में तो कोई दिक्कत होगी नहीं। NTA catches the cheaters through artificial intelligence based tool. तो एआई का इस्तेमाल अब तुम्हारी चीटिंग्स को कैच करने में भी यूज़ किया जाएगा। एंड अगर कोई कैंडिडेट ऐसा दिखता है, एआई टूल ने किसी को आइडेंटिफाई किया है ये सब हरकतें करते हुए एग्जामिनेशन के बाद भी, तब भी आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। सो, जो एग्जामिनेशन सेंटर्स होंगे ना, सीसीटीवी के साथ साथ एआई टेक्नोलॉजी बेस्ड टूल से भी उनके ऊपर सर्वेलेंस होगी, प्रॉपर स्कैनिंग होगी, सारी चीज़ें एआई बेस्ड भी होने वाली हैं। So you have to take care of this as well. Guys, अब तुम देख सकते हो कि एनटीए ने अपनी गाइडलाइंस में पाँच बार एआई यूज़ कर दिया है। तो सोचो जब तुम एग्जाम देने जाओगे तो वहाँ पे कितना एआई यूज़ होने वाला है, और वो एआई तुम यूज़ नहीं करोगे, वो एनटीए यूज़ करेगा तुम्हें प्रॉपर स्कैन करने के लिए। तो स्कैम से बचने के लिए और तुम्हारे साथ कोई स्कैम ना हो जाए उससे बचने के लिए कोई भी ऐसी हरकत मत करना कि तुम्हें कोई प्रॉब्लम हो जाए, अनफेयर मीन्स को अडॉप्ट मत करना। बाकी उसके अलावा कोई अभी गाइडलाइंस लेटेस्ट अगर आती हैं एनटीए से वो आपको बता दी जाएंगी। और हाँ, आपको शिफ्ट ब्रेक और सेशन ब्रेक को कैसे यूज़ करना है, तो यार देखो, अब शिफ्ट ब्रेक में तुम बाहर तो जा सकते नहीं हो, तुम्हें क्या करना है ना, अपने कैंपस में भटकना एंड किसी से पेपर डिस्कस मत करना। अगर तुम पेपर डिस्कस करोगे, तुम्हें पता लगा मेरे चार क्वेश्चन गलत हैं, अब तुम अपना नेक्स्ट एग्जाम भी इसी टेंशन में ख़राब कर दोगे, इसी टेंशन में ख़राब कर दोगे यार उसमें चार गलत हो गए, मेरे इतने नंबर कट गए, अब मुझे इसमें, इसमें मेरा एक मार्क्स भी नहीं कटना चाहिए। और ये सोचते सोचते तुम चार के पाँच नंबर इसमें भी कटवा लोगे, चार पाँच क्वेश्चन यहाँ भी गलत कर दोगे। सो ये मिस्टेक मत करना कि तुम किसी से एग्जाम डिस्कस करने लगे हो, एंड अगर कोई कर रहा है ना तो सामने से मना कर दो कि भाई मुझे नहीं करना, तुझे सोचना है तू सोच, मैं नहीं सोचूंगा। तुम्हें चिल होके घूमना है वहाँ पे, उसके अलावा कोई टेंशन नहीं लेनी है। कुछ खाना है यार कैंपस में अगर कुछ अवेलेबल हो वहाँ से खा लेना। एंड I will suggest कि तुम लोग वहाँ से कुछ हेल्दी खाना है यार, समोसे पकौड़े खा के बैठोगे तो तुम्हारा दिमाग चलेगा क्या, वो सब ऑयल यहाँ जम जाएगा, फिर तुम कुछ नहीं कर पाओगे। So you have to be careful, you have to take healthy diet. And shift breaks होंगे सेवेंटी फाइव मिनट्स के, लेकिन उसके बाद सेशन ब्रेक्स जो होंगे उसमें आप लोग बाहर जा सकते हैं कैंपस से, बिकॉज उसके पीछे एक और रीज़न ये भी है ना कि कुछ स्टूडेंट्स का जो सेंटर होगा वो तो, अ, उसी सेम सेंटर पे दूसरे शिफ्ट का एग्जाम होगा, लेकिन कुछ स्टूडेंट्स को सेंटर चेंज करना होगा अपने दूसरे शिफ्ट के एग्जाम के लिए। तो जिनका दूसरे शिफ्ट का एग्जाम कहीं दूसरे सेंटर पे, उनका तो सारा टाइम ट्रैवलिंग में चला जाएगा, सॉल्व है वो प्रॉब्लम तो। लेकिन जिनका सेम सेंटर पे है, और चाहे सेम सेंटर पे हो चाहे डिफरेंट सेंटर पे हो, ये गलती मत करना कि तुम लोग वहाँ पे वापस से अपने नोट्स पढ़ने लगे हो, रट्टा मारने लगे हो। लास्ट मोमेंट पे ना ऐसे पढ़ने से प्रॉब्लम भी हो जाती है कि आप भूल जाते हो सारी चीज़ें, एक साथ इतना सब दिमाग में चला जाता है। क्योंकि यार दो घंटे में तुम क्या ही पढ़ लोगे, दो घंटे में तुम अपना पूरा सिलेबस रिवाइज करके चले जाओगे नहीं ना, तो कुछ फ़ायदा नहीं है वो फालतू के चक्करों में पढ़ने से। और एक और चीज़ जनरली क्या होती है ना कि सपोज तुम्हारा मैथ्स का एग्जाम है, तुमने फॉर्मूलाज जो है फॉर्मूला शीट बनाई हुई है, फॉर्मूला सारे लिखे हुए हैं, गलती से तुम एक दो फॉर्मूलाज पढ़ने ही भूल गए, तुमने कॉन्सेप्ट ही नहीं पढ़ा, तुम्हारा दोस्त तुम्हें बता रहा है कि भाई ये भी है और तुम लास्ट मोमेंट पर उसे क्रैम करने की कोशिश कर रहे हो। ये गलती बिल्कुल मत करना, जो कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ा उसको लास्ट में क्रैम भी मत करना, वरना तुम पुराना सारा भूल जाओगे जो तुमने पढ़ा है। सो नोट्स वोट्स कुछ काम नहीं करते हैं लास्ट मोमेंट पे, लास्ट मोमेंट पे घूमो फिरो एंड अपना एग्जाम देने जाओ रिलैक्स होके। और यार ज़्यादा खा खा के मत जाना, नींद आने लग जाएगी वरना। तो ये चीज़ ध्यान में रखना है कैसे अपने शिफ्ट ब्रेक्स और सेशन ब्रेक्स को तुम्हें यूटिलाइज़ करना है। उसके अलावा तो सब ओके है यार, प्रिपरेशन तुम्हारी अच्छे से चल रही है, गाइडलाइंस तुम्हें बता दी, अब सब फॉलो करते रहो। Soon see you as my juniors in DU. All the best, thanks for watching this video.